यह सही है कि समय के साथ ब्राह्मण होना जन्म आधारित अधिक होता गया होगा, किंतु इसका यह अर्थ नहीं है कि जन्म आधारित जो ब्राह्मण थे वे सभी जातिवादी थे या अयोग्य थे। आज के समय में भी अनेकों जन्मना ब्राह्मण जाति के लोग जातिवाद के खिलाफ बहुत काम किए हैं। स्वामी दयानंद का नाम उनमें प्रमुखता से लिया जा सकता है। वहीं ऐसा भी नहीं रहा कि अन्य जाति में जन्मे लोग ब्राह्मण नहीं बन पा रहे हों। आज भी अनेकों साधु संत ऐसे हैं जो जन्म से ब्राह्मण नहीं हैं। तिरुमाला तिरुपति देवस्थानम के मंदिर हों, इस्कॉन के हों, आर्य समाज के हों, चाहे गोरखपुर का मंदिर हो, ऐसे अनेकों मंदिर हैं जहाँ उन जातियों के पुजारी मिल जाते हैं जिन्हें दलित कहा जाता है। वहीं अगर प्राचीन काल में देखो तो वेश्या माता से उत्पन्न सत्यकाम जाबाल, जिनके पिता का भी पता न था, वो भी ब्राह्मण हुए। नर्तकी उर्वशी से उत्पन्न वशिष्ठ भी ब्रह्मर्षि हुए। यानी अन्य जाति में जन्मे लोग भी अपनी योग्यता के आधार पर ब्राह्मण हो रहे थे, धर्म के बड़े पदों तक पहुँच रहे थे। मध्यकाल की बात करें तो मेवाड़ की रानी मीराबाई का गुरु होना उस दौर में बड़ी बात रही होगी। धर्मगुरु का वह पद एक चर्मकार जाति के संत रविदास का था। हमेशा से ऐसा था। धर्म के बड़े पदों तक जो लोग पहुँच रहे थे वे जन्मना ब्राह्मण जाति से भी थे और अन्य जातियों से भी। कई लोग जन्म से, कई कर्म से, तो कई पाखंड से भी ब्राह्मण बन रहे थे। आज आप देखते हैं ना कि अनेकों बाबा जेल में हैं, अनेकों ढोंगी बाबा घूम रहे हैं। ऐसे भी हैं जो हिंदू भी नहीं हैं किंतु हिंदू महात्मा का वेश बनाए घूमते हैं। आज जब आधार कार्ड है, पहचान पता करने के अनेकों साधन हैं, तब भी लोग ढोंगी साधु बन जाते हैं। सोचिए पुराने समय में ढोंगियों के लिए तो यह कितना सरल हो जाता होगा। अपने इलाके से 100-200 किलोमीटर दूर जाकर बस जाओ, ब्राह्मण बनने का ढोंग करो और बन जाओ ब्राह्मण। रावण भी तो साधु वेश में आया था। ध्यान दीजिए, महाभारत के अनुसार अज्ञातवास में पांडव भी तो ब्राह्मण बनकर रहे थे। द्रौपदी के स्वयंवर में भी पहुँच गए और राजा की बेटी से शादी भी कर ली। राजा तक को पता न चला कि ये ब्राह्मण नहीं है। तो इस घटना से तो यह समझा ही जा सकता है कि उस दौर में कोई अन्य जाति वाला व्यक्ति यदि ब्राह्मण बनना भी चाहे तो आसानी से अपनी पहचान बदलकर वह ब्राह्मण बन सकता है। अच्छा, आप कहेंगे कि जो जन्म से ब्राह्मण नहीं थे किंतु बाद में ब्राह्मण बन गए, उनमें से जो लोग दुष्ट रहे होंगे वो अन्य मिलावट तो कर सकते हैं, किंतु जन्मना जातिवाद को बढ़ावा देती मिलावट वो क्यों करेंगे? अन्य जातियों को नीचा दिखाने की मिलावट वो क्यों करेंगे जबकि वे खुद अन्य जातियों से आए थे? भले औरों को नहीं पता था किंतु वे अपने अंतर्मन में तो जानते थे अपनी सच्चाई, और वे अपनी ही जातियों के लिए बुरा क्यों लिखेंगे? देखिए, धर्म के आधार पर भारत के बंटवारे की नींव रखने वाले प्रमुख लोगों में से एक रहे अलामा इकबाल हों या फिर भारत के बंटवारे का प्रमुख चेहरा रहे मोहम्मद अली जिन्ना, इन दोनों लोगों के पूर्वज हिंदू थे। ये दोनों ही लोग हिंदू परिवारों से आए थे। बाद में ये लोग मुसलमान हुए और जिस धर्म से ये खुद आए थे उसी धर्म के नाश के लिए इन्होंने क्या नहीं किया।
बस एक या दो पीढ़ी पीछे हिन्दू धर्म को छोड़कर किसी अन्य धर्म में गए ये लोग हिन्दू धर्म से इतनी नफरत करने लगे, उसी धर्म की नुकसान के लिए, उसी धर्म के नाश के लिए इन्होंने जो कुछ किया, वो इतिहास उस बात का गवाह है। तो ज़रूरी नहीं है कि जो व्यक्ति जिस जाति में या जिस समुदाय में जन्मा हो, वो उसके बाद में उसी के लिए फेवरेबल सोचता रहे। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि जो बाद में लोग ब्राह्मण बन गए या नकली तरीके से बन गए, उन्होंने सारा मिलावट किया है। लेकिन इस वजह से आप नहीं नकार सकते कि कोई बाद में बना था या जिसने अपने आप को दूसरी जाति से ब्राह्मण बनाया था, उसने भेदभाव भरी बातें नहीं लिखी होंगी अन्य जातियों के लिए। कई मिलावटी ढोंगी ऐसे रहे होंगे जो भले ही जन्मे अन्य जाति में होंगे, किंतु जब ढोंग पाखंड द्वारा ब्राह्मण बन गए होंगे तो उन जातियों को भी नीचा दिखाने के लिए भी मिलावट किए जिनमें वो खुद जन्मे थे। एक और बात समझिए, ऐसे लोग खुद तो जानते होंगे कि हम जन्म से ब्राह्मण नहीं है, किंतु उनकी आने वाली पीढ़ियाँ तो ये नहीं जानती होंगी, वे तो खुद को सृष्टि के आरंभ से ही ब्राह्मण होने की गलतफहमी पाले बैठे होंगे ना। और अगर आप डीएनए टेस्ट करा लेंगे तो कोई भी ऐसा व्यक्ति आपको नहीं मिलने वाला जो सृष्टि के आरंभ से एक ही ब्लड लाइन से चलता आ रहा हो और एक ही तरह के कर्म और एक ही तरह का पेशा करता आ रहा हो। सबका डीएनए एक दूसरे से मिलता जुलता है, सबकी शुरुआत एक सी है, बस बाद में हम थोड़ा थोड़ा अलग अलग होते चले गए और अलग अलग जातियों में बट गए हैं। तो मूल बात यह है कि जब हम धर्म में मिलावट की, भेदभाव की, jativad की बात करें तो ध्यान रखें कि सभी ब्राह्मण अथवा धर्मगुरु ऐसे नहीं थे, उनमें से कुछ लोग ऐसे थे। और यह ब्राह्मण या धर्मगुरु से अर्थ किसी जन्म आधारित जाति से नहीं है, किसी नस्ल से नहीं है, बस उससे है जिसे समाज ब्राह्मण समझ रहा है, धर्मगुरु समझ रहा है, फिर चाहे वो जन्म से बना हो, कर्म से बना हो या पाखंड से बना हो। और इस ब्राह्मण ग्रुप में से जिन लोगों ने jativad या भेदभाव की चीज़ों को अपना लिया और समाज में उन्हें बढ़ावा दिया, उनकी निंदा की जाती है। जिन लोगों ने इसका विरोध किया, समाज को सही मार्ग पर लाने की कोशिश की, उनकी हमेशा तारीफ की जाएगी। और जैसा कि वज्र सूचिका उपनिषद आदि ग्रंथों ने ब्राह्मण का लक्षण बताया है, अगर ब्राह्मण की परिभाषा वो मानी जाए और अगर उन गुणों को फॉलो करने वाला व्यक्ति ब्राह्मण माना जाए तो वो हमेशा से पूज्य होना चाहिए, उसका सम्मान सबसे ऊंचा होना चाहिए और ऐसे लोग विरले ही हमें समाज में मिलते हैं। इसलिए किसी ब्राह्मण शब्द से हमारा कोई विरोध नहीं है। ब्राह्मण के जो गुण ऐसी उपनिषद ने बनाए हैं, अगर ऐसे कोई फॉलो करता है तो वो पूजनीय वंदनीय है, लेकिन अगर कोई उन्हें फॉलो नहीं करता तो आम इंसान जैसा है। और जो ब्राह्मण का रूप रखकर जन्म से ब्राह्मण बनकर भेदभाव से भरा हुआ है, दूसरों से भेदभाव करता है और अपने लिए स्पेशल सम्मान चाहता है, ऐसे लोगों का विरोध होगा ही होगा। जिन लोगों ने शास्त्रों में मिलावट की, जिन लोगों ने शास्त्रों को दूषित किया, जिन लोगों ने शास्त्रों में jativad और भेदभाव घुसाया, उनका विरोध होना ही चाहिए, उनकी निंदा होनी ही चाहिए। फिर चाहे वो किसी मंदिर का पुजारी हो या कोई शंकराचार्य के पद पर बैठा हुआ व्यक्ति हो, सनातन धर्म से, अपने अतीत से, हमारे पूर्वजों से जो द्रोह करेगा उसका विरोध होना ही चाहिए। और हम बस वही कर रहे हैं। सभी ब्राह्मणों पर, चाहे वो जन्मना हो चाहे कर्मना हो, हमारा कोई आरोप नहीं है, केवल ऐसे ढोंगियों पर है।
वीडियो पसंद आने पर कृपया लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दें ताकि हमारे आने वाली वीडियोस की जानकारी सबसे पहले आप तक पहुंचे। धन्यवाद।